सावन के पहले संबार को 84 घंटा मंदिर और जार खंडी मंदिर में शिप भगतोने क्या जलाभी शेख संबार और शिप जी के संबंद के कारणी मा पारवती ने 16 संबार का उपवाज रखा था सावन का संबार विभा और संतान की समस्याओं के लिए अचूप माना जाता है आज सावन का पहला संबार है सावन का महीना ध्यान और तपस्या के लिए उत्तम होता है इसमें संबार का विशेश महतो बताया गया है अगर सावन के हर संबार विदी पूर्बग भगवान शिप की अराद न करें तो किसी भी समस्य से मुक्ति पा सकते हैं संबार और शिप के संबंद के कारण ही मा पारवती ने 16 संबार का उपवास रखा था सावन का संबार विभा और संतान की समस्याओं के लिए अचूक माना जाता है इसके चलते लाकों के तदात में कावडिये जल ले का जल भी शेक्या और अपनी मनों कामना पूर्ण होने की कामना की इस अफसर पर 84 गंटा मंदीर और जार खंडी मंदीर पर सुरक्षा की द्रश्टे से पुलिस वह पैशाशन ने कड़ी व्यवस्ता कर रखी थी जाता है头 से जाता पुलिस सोड़। क्या नाम है अपका? आज पैदा साबन का सुम्भारे ज़स्पर कैसी भीर दिपनाइटी? आज हनुआ है तो हम भुबा शेक भीर दही्त अप्रिस्टार और बढुकरोपिकाच्टी भांकपुली गुषदी और खामार बगार तो चान खामार बगार क्या नाम है अपका आज प्याला सावान का सोंबार है उसमें कैसी वेवस्ता है और कैसी भीर दिखाई दी है कितनी संख्या होगी आज जो जल चड़ा होगा है कितने वज़े से जल चड़ा है तार बजे से जल चड़ा है